सभी को नमस्कार। YouTube के इस चैनल पर मैंने भारत की विभूतियों के अंतर्गत सत्रहवीं शताब्दी के संत, कवि, संस्कृत पंडित और सारस्वत साधक, समाज सेवी कवीन्द्राचार्य सरस्वती की चर्चा की है। मेरा वह वक्तव्य भारत की विभूतियों के अंतर्गत इस चैनल पर देखा जा सकता है। मैंने चर्चा की थी कि कवीन्द्राचार्य सरस्वती जो सत्रहवीं शताब्दी में हुए, शाहजहां के समकालीन थे, शाहजहां से उनका संपर्क खूब था, शाहजहां ने उनको सम्मानित किया था और उनकी एक अद्भुत यात्रा जिसकी तुलना मैं गांधी की दांडी यात्रा से करता हूँ, उसकी भी चर्चा मैंने की है। उन कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास एक पुस्तकालय था। हस्तलिखित ग्रंथों का पुस्तकालय, क्योंकि छपी हुई पुस्तकें तो उस समय आई नहीं थी, छपाई आरंभ नहीं हुई थी भारत में प्रायः, और विदेशों में, यूरोप में प्रिंटिंग प्रेस आ चुके थे, भारत में कुछ बाद में आए जहाँ तक मुझे जानकारी है, और उस समय तक छपी हुई किताबें हमारे पास नहीं हैं। हाथ से लिखी हुई पोथियाँ हैं जिनकी नकल करके अनेक प्रतियाँ तैयार की जाती रही हैं। तो जो पुस्तकालय होते थे वे हस्तलिखित ग्रंथों के, हाथ से लिखी पोथियों के पुस्तकालय हुआ करते थे। उनको जिल्द साज से जिल्द बंधवा करके भी रखा जाता था, अन्यथा प्राचीन पोथियाँ जिस प्रकार से कपड़े में बांध करके पत्रा कार रखी जाती हैं, एक एक पत्रा उनका अलग रहता है, उस प्रकार से भी वे साल संभाल करके रखी जाती रही हैं। प्राचीन काल में अनेक समृद्ध पुस्तकालय थे भारत के पास। किसी किसी पुस्तकालय में लाखों पुस्तकें थीं, अर्थात हस्तलिखित पोथियां थीं, जैसे नालंदा विश्वविद्यालय का पुस्तकालय हुआ। अनेक राजाओं के पास अपने जो निजी पुस्तकालय हुआ करते थे, उनमें सहस्त्रों ग्रंथ हुआ करते थे और राजा लेखकों को रखते थे। लेखक का अर्थ आशय नकल नवीस या लिपिकार है, प्रतिलिपि बनाने वाला, जो नकल करता है, लिखता है, लिख लिख करके उसको लेखक कहते हैं। तो नौकरियां ही देते थे राजा लेखक के पद पर, और कई लेखक रखते थे। यह पांडुलिपियों को बचाने की, उनकी प्रतियां तैयार करने की, सारे देश में उनकी प्रतियों।
का वितरण करने की व्यवस्था हमारे यहाँ प्राचीन काल में थी और कवींद्रा कुछ लोगों के पास जो साहित्य रसिक, शास्त्रज्ञ पंडित हुआ करते थे, उनके पास परंपरा से पीढ़ी दर पीढ़ी उनके घर में हस्तलिखित पुस्तकों के ग्रंथालय हुआ करते थे। कवीन्द्राचार्य सरस्वती जो कि संत थे और संन्यासी थे, विवाह उन्होंने नहीं किया। गोदावरी के किनारे से चल कर के अपने साथ, अपने साथी कृष्ण भट्ट के साथ वे आए थे दिल्ली तक। किन परिस्थितियों में, किन परिस्थितियों में आए थे इसकी चर्चा भी मैंने उस वक्तव्य में की है। पर पुस्तकालय जो कुछ उनके पास पहले रहा होगा उसके सब हस्तलिखित ग्रंथ वे लेकर के आए होंगे और यहाँ रहकर के दिल्ली में जब वे व्यवस्थित हुए और एक संत संन्यासी के रूप में और एक ज्ञानी और पंडित के रूप में सम्मानित भी हुए तो उन्होंने अपने पुस्तकालय का संवर्धन किया और उस पुस्तकालय को उन्होंने एक समृद्ध पुस्तकालय के रूप में अपने भवन में रखा। बहुत बड़ी बात जो कवीन्द्राचार्य सरस्वती ने कराई कि उन्होंने उसका एक सुव्यवस्थित सूची पत्र तैयार कराया और वह सूची पत्र मिलता है, उसकी भी चर्चा मैं पहले कर चुका हूँ, पर उसका केवल मैंने संदर्भ भर दिया था कि कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास जो पुस्तकालय था उसका सूची पत्र उन्होंने बनवाया था और वह सूची पत्र मिलता है। मेरी दृष्टि में जहाँ तक मेरी जानकारी है, यह भारत के हस्तलिखित ग्रंथालयों का पहला उपलब्ध सूची पत्र है। उसके पहले भी यदि सूची पत्र रहे होंगे, कैटलॉग जिसको कहते हैं, तो वे अब प्राप्त नहीं होते हैं। यह पहला प्राप्त होने वाला उपलब्ध, पहला प्राप्त होने वाला सूची पत्र है हस्तलिखित ग्रंथालयों का, जो भारत के ग्रंथालय रहे हैं और कितना समृद्ध ग्रंथालय था कवीन्द्राचार्य सरस्वती का, यह भी इससे हमें ज्ञात होता है। सभी विषयों की पुस्तकें, अधिकांश संस्कृत की और कुछ देशी भाषाओं की भी उनके पुस्तकालय में हैं। यह कैटलॉग या सूची पत्र जो उन्होंने तैयार कराया था, उन्होंने अच्छे लेखक रखे और प्रतिलियाँ, प्रतिलिपियां भी वो तैयार कराते होंगे। लेखक उनके पास थे, वे नौकरी देते थे लेखकों के लिए, लेखक के पद पर कवीन्द्राचार्य सरस्वती बड़े पैट्रन थे। और कृष्ण भट्ट जिसको वे साथ लेकर के आए थे उनको भंडारी कहा गया है इसी सूची पत्र में। वो लाइब्रेरियन का काम करते थे, प्रकार का भंडार है उसको संभालते भी थे, रख रखाव करते थे। तो आ, यह सूची पत्र जो उन्होंने तैयार कराया था वो बचा रहा और यह छपा है। 1921 में गायकवाड़ ओरिएंटल सीरीज़ के सत्रहवें नंबर पर नंबर पर या सत्रहवें वॉल्यूम में यह कवीन्द्राचार्य सूची पत्र छपा हुआ है। सेंट्रल लाइब्रेरी बड़ोदरा इसका प्रकाशक है। महाराजा सयाजी राव गायकवाड़ ने कितने बड़े कार्य कराए। उन्होंने अपने पुस्तकालय को तो सुसमृद्ध किया ही। अनेक विद्वानों को उन्होंने रखा, बुलाया, सम्मान किया। योगी अरविंद को भी उन्होंने बुलाया था, धर्मानंद कोसंबी को उन्होंने बहुत उनकी उन्होंने बहुत सहायता की और अद्भुत प्रज्ञाशील विलक्षण व्यक्तित्व थे। अनंता, अनंत कृष्ण शास्त्री बड़ोदरा में उनके साथ काम करते थे, उनके आश्रय प्राप्त पंडित थे, बड़े विद्वान थे और उन्होंने इसका संपादन किया है। गंगानाथ झा ने इसका पुरोवाक या फॉरवर्ड लिखा है। कुल कहानी किस तरह से मिला सूची पत्र, इसकी जो भूमिका में और पुरोवाक में गंगानाथ झा, सर गंगानाथ झा ने बताई है, वह यह है कि 1919 में जो प्रथम प्राच्य विद्या सम्मेलन हुआ पूना में, उसमें वे गए थे और उनके पास इस सूची पत्र की प्रति थी। वहाँ वो इसके बारे में जानकारी देना चाहते थे। यह सूची पत्र उन्हें प्राप्त हुआ था काशी में एक मठ में। सबसे पहले महामहोपाध्याय विंदेश्वरी प्रसाद द्विवेदी को यह प्राप्त हुआ बनारस के एक मठ से। बनारस के एक मठ में इसकी प्रति बची रही। बड़ा सौभाग्य हमारा है कि कहीं पर इसकी एक प्रति बची रही सूची पत्र की और वहाँ से विंदेश्वरी प्रसाद द्विवेदी महामहोपाध्याय ने इसको प्राप्त किया। उनसे गंगानाथ झा को यह प्रति प्राप्त हुई और इसको वे ओरिएंटल कॉन्फ्रेंस जो प्रथम प्राच्य विद्या सम्मेलन 1919 में हुआ उसमें ले गए थे अपने साथ लोगों को बताने के लिए, विद्वज्जनों को, कि यह इतनी इतनी बड़ी चीज हमारे पास है। अनंत कृष्ण, ये अनंत कृष्ण शास्त्री, इन्होंने सुन रखा था कि कवीन्द्राचार्य सरस्वती का कोई सूची पत्र है और ये उसको ढूंढते रहते थे कि कहीं से प्राप्त हो जाए, कहीं से मिले। इनको पता चला कि सूची पत्र जो है कहीं मिलता है, कहीं बचा हुआ है। बहुत सारी हमारी हस्तलिखित पोथियाँ नष्ट हो गई, जला दी गई। सूची पत्र की छोटी सी पोथी जो रही होगी कैटलॉग की, वह बची रह गई। तो ये उसकी खोज में थे और संयोग से गंगानाथ झा साहब से उस सम्मेलन में इनकी भेंट हुई और इन्होंने कहा कि मैं उस सूची पत्र की खोज में हूँ। तो गंगानाथ झा ने कहा कि मैं तो उसको साथ में लाया हूँ, मेरे पास उसकी हस्तलिखित प्रति है। तब उन्होंने कहा कि मुझे रात भर के लिए दे दीजिए, कल आपको व्याख्यान देना है, मैं सुबह आपको लौटा दूँगा। रात भर में पंडित अनंत कृष्ण शास्त्री ने पूरे उस सूची पत्र की नकल तैयार की और उसको साथ में ले गए। अद्भुत सूची पत्र है वैसे, ये चौंतीस पृष्ठों में छपा हुआ है, बड़े आकार में ये पुस्तक जो छपी है उसकी सेंट्रल लाइब्रेरी बड़ोदरा से 1921 में, आज से 123 साल पहले ये पुस्तक फिर छापी गई और कितनी बढ़िया छापी है। जो महाराजा गया सयाजी राव बड़ौदा के थे, उन्होंने जो काम करवाए, अच्छे कागज़ पर इतनी अच्छी छपाई है, अभी भी कहीं से कुछ भी क्षति इसकी नहीं हुई है। तो अनंत कृष्ण शास्त्री उसकी प्रति गंगानाथ झा से जो मूल प्रति प्राप्त करके रात भर में उन्होंने तैयार की, उसको ले गए और उन्होंने प्रस्ताव किया महाराजा के सामने कि सेंट्रल लाइब्रेरी जो आपकी है उसकी तरफ़ से छप जाए और गंगानाथ झा साहब के पास मूल प्रति है तो उन्हीं से अनुरोध किया जाए कि इसको वे संपादित कर दें। तो उनको पत्र गया। पुरोवाक में इस किताब के गंगानाथ झा साहब बताते हैं कि मुझे पत्र मिला और उस समय मैं अनेक कार्यों में लगा हुआ था। मैंने उनको उत्तर दिया कि मैं इसके संपादन कार्य को स्वीकार करने में असमर्थ हूँ। तब अनंत कृष्ण शास्त्री ने कहा कि मेरे पास प्रति है ही, मैंने स्वयं तैयार की है, मैं इसको संपादित कर दूँगा। तो उन्होंने संपादित की है यह 1921 में सेंट्रल लाइब्रेरी बड़ोदरा से, जो बाद में प्राच्य विद्या संशोधन मंडल या ओरिएंटल इंस्टीट्यूट बड़ौदा के रूप में विकसित हुई, <clears throat> वह भी सयाजी राव महाराज की ही पहल थी और <clears throat> यह पुस्तक प्रकाशित हुई। इसमें सूची पत्र के जो अंत में टीप दी हुई है, उसकी सूचना दी है। प्रकाशित पुस्तक में तो अंत में उन्होंने नहीं दी है टीप, देना चाहिए था। जिसने भी सूची पत्र बनाया और सूची पत्र के अंत में कुछ नोट्स लिखते गए हैं लोग, कवीन्द्राचार्य के जो लेखक नियुक्त थे, सूची पत्र को अपडेट भी किया गया होगा, उसकी कई प्रतियाँ बनाई होंगी। ये मेरे ख्याल में सबसे अंतिम सूची पत्र है जो बचा रहा है हमारे पास और प्रकाशित रूप में अब हमको प्राप्त होता है। तो यह जो टीप अंत में दी गई है, वो बहुत ही दिलचस्प है और सूची पत्र की नकल करने के बाद उस लेखक ने अंत में लिखा है और हिंदी में लिखा है, उस समय जो हिंदी चलती थी, इस सूची पत्र में कई टुकड़े हैं और किसी दक्षिणी ने लिखा है और सर्व विद्या ना, उसके दो अक्षर बीच में टूटे हैं तो सर्वविद्या निधान जो कवीन्द्राचार्य सरस्वती को उपाधि शाहजहां ने दी थी, वो लिखी है। तो सर्वविद्या निधान भी नर्मदा तट से संभव है कि स्वयं भी दक्षिणी भाषा जानते रहे हों, ऐसा कुछ टूटा फूटा वाक्य है। फिर लिखा है उसके आगे, और पुस्तकालय बहुत विस्तृत रहा, उसमें मुसलमान लेखक था। बनारस संस्कृत कॉलेज के सरस्वती भवन में वामन सूत्रवृत्ति उक्त महाशय की है, वह अल्लाह बख्श लेखक की लिखी है। यह टीप है, यह तो बाद में किसी ने अपडेट किया है उस सूची पत्र को और उसने अपनी यह टीप लिखी है, यह इससे विदित होता है। पर जो प्रकाशित किया है अनंत कृष्ण शास्त्री ने सूची पत्र, उसमें दो हज़ार एक सौ बानवे हस्तलिखित ग्रंथों की सूची है विविध विषयों की। सूची पत्र दो प्रकार से बनाए जाते हैं और इस समय तो पांडुलिपि विज्ञान या मैनुस्क्रिप्टोलॉजी एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है, जो भाषा विभाग हैं संस्कृत आदि के विश्वविद्यालयों में उनमें यह पढ़ाया भी जाता है और शोधकर्ताओं के लिए बहुत आवश्यक है कि पांडुलिपि विज्ञान का अध्ययन वे करें। तो उसमें पांडुलिपि विज्ञान के अंतर्गत यह बताया जाता है कि सूची पत्र पांडुलिपियों के प्राचीन पोथियों के कैसे बनाए जाते थे और अब कैसे बनाए जाते जाते हैं। अब जो पांडुलिपियाँ मिलती हैं हस्तलिखित पोथियाँ, उनका रखरखाव करना, उनका संरक्षण करना बहुत आवश्यक है और उनका सूची पत्र बनाना उससे और अधिक आवश्यक है। तो सूची पत्र दो प्रकार से बनाए जाते हैं। एक तो सामान्य सूची पत्र कि जिसमें विषयानुसार विभाजित करके पुस्तकों की सूची एक्सेशन नंबर के साथ जो आवक संख्या है उसके साथ दर्ज कर ली जाए। यह पुस्तक लेखक और एक्सेशन नंबर या आवक आवक संख्या उतनी सूची बनाई जाती है सामान्यतया। उसी प्रकार का यह सामान्य सूची पत्र है। सामान्यतया ग्रंथालयों में इसी प्रकार के सूची पत्र बनाए जाते हैं और अभी तक भी कुछ हमारे शोध संस्थान ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने सूची पत्र प्रकाशित नहीं किए। उनमें जाइए तो वो एक रजिस्टर में इसी प्रकार का सामान्य सूची पत्र आपको हस्तलिखित जिसमें कि आवक संख्या और पुस्तक का नाम केवल है। उससे बढ़कर के एक सूची पत्र ऐसा बनाया जाता है जिसमें कि आवक संख्या, पुस्तक का नाम, भाषा, लेखक का नाम दिया जाता है और विषयानुसार विभाजित करके दिया जाता है। इसको प्रकाशित भी किया गया है। बहुत सारे शोध संस्थानों ने अपने कैटलॉग प्रकाशित किए हैं। उससे अधिक व्यवस्थित कैटलॉग, डिस्क्रिप्टिव कैटलॉग या विवरणात्मक सूची पत्र कहलाता है, जिसमें कि प्रत्येक पुस्तक की आवक संख्या, ग्रंथकार का नाम, पुष्पिका जिसको कोलोफन कहते हैं कि पुस्तक के अंत में क्या लिखा हुआ है। पुस्तक के अंत में जो कोलोफन या पुष्पिका रहती है उसमें किस लेखक ने लिखी है, मतलब कॉपी की है, और किस संवत में कॉपी की गई है, प्रतिलिपि की गई है। तो अमुक अमुक लेखक ने लिखित लिखी है मतलब नकल की है, और अमुक संवत में अमुक वर्ष में यह लिखी गई है और अमुक इसके मालिक हैं, यह भी सूचना दी जाती है। बहुत रोचक सूचनाएँ अंत में जो कोलोफन रहते हैं, मेरे पास जो कुछ मेरे देखने में आई हैं उनमें अद्भुत सूचनाएँ मिलती हैं और कैसी स्थिति में मैंने तैयार की है। श्लोक तो बहुत ही मार्मिक अंत में वो लिखते हैं, यादृशं पुस्तकं दृष्टं तादृशं लिखितं मया, यदि शुद्धमशुद्धं वा मम दोषो न दीयताम। यह श्लोक अंत में लेखक अपनी ओर से लिखता है कि जैसा मैंने देखा था वैसी नकल मैंने की है, एक एक अक्षर की, शुद्ध अशुद्ध जैसा मूल पुस्तक में था हमने लिखा, हमारी जिम्मेदारी नहीं है, हमें कोई दोष न दे। भग्न पृष्ठ कटिग्रीवम, बहुत मार्मिक श्लोक है। इस पुस्तक को लिखते लिखते मेरी पीठ कमर टूट गई, दर्द हो रहा होने लगा है मेरी। मैंने बताया है एक किसी अपने लेख उसमें कि लिखने के लिए अच्छी कुर्सियां तो मिलती नहीं थी इनको, जमीन पर बैठ कर के सिर झुका कर के दिन भर लिखते रहते थे लेखक रुपए के लिए। जो लिपिकार नकल नवीस होते थे, क्या उनकी नौकरी रही होगी, लेकिन कितनी पोथियां उनके उससे बच गईं। और तो ये सूचना मिलती है। तो जो डिस्क्रिप्टिव या विवरणात्मक सूची पत्र होता है उसके अंत में ए, उस उसमें पुष्पिका में क्या लिखा है यह भी दिया जाता है, आरंभ में क्या लिखा हुआ है, मंगलाचरण में क्या है, आरंभ की पंक्तियां क्या हैं, यह भी लिखा होता है। और पुस्तक का काल निर्धारण किया जाता है, पुस्तक की विषय वस्तु, कितने अध्याय, कितना क्या उसमें है, यह सब भी विवरण दिया जाता है। यह डिस्क्रिप्टिव कैटलॉग किसी अच्छे विशेषज्ञ या विद्वान से ही तैयार कराया जाता है और इसमें बहुत बड़ा नाम पी के गोडे का है। उन्होंने अपना लगभग सारा जीवन समर्पित कर दिया। पी के गोडे ने भंडारकर प्राच्य विद्या मंडल में सेवा करते हुए, वहाँ के हस्तलिखित ग्रंथालय में क्यूरेटर के पद पर कार्य करते हुए उन्होंने जो डिस्क्रिप्टिव कैटलॉग्स बनाए हैं वो विलक्षण पांडित्य और परिश्रम के नमूने हैं और उनसे कितनी जानकारियां प्राचीन पोथियों के बारे में मिलती हैं, बड़ा ज्ञान भंडार हमारे सामने खुलता है। तो यह एक सूची पत्र है। सूची पत्र को पुस्तकाकार प्रकाशित कर देने से बड़ा लाभ होता है। कई संस्थानों ने उनके पास जो पोथियाँ हैं, हस्तलिखित पोथियाँ हैं, उनके सूची पत्र पुस्तकाकार प्रकाशित कर दिए हैं, पुस्तकाकार प्रकाशित होकर के लाइब्रेरियों में उपलब्ध हैं। उससे हमको प्राचीन ज्ञान परंपराओं के बारे में बहुत जानकारी मिलती है। परंतु यह जो सूची पत्र है, जो भारत का पहला उपलब्ध हस्तलिखित पोथियों का सूची पत्र मेरी जानकारी में है, इसको यदि प्रकाशित रूप में हम पढ़ते हैं तो अद्भुत सूचनाएँ हमको इससे प्राप्त होती हैं। एक तो प्राचीनतम जो पोथियाँ इसमें हैं, उनकी तिथि मिल जाती है, क्योंकि उनमें से कुछ पोथियाँ मिल गईं। कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पुस्तकालय का ठप्पा या सील लगी हुई है, सर्वविद्या निदा, निदान कवीन्द्राचार्य सरस्वती पुस्तकालय से पुस्तकमिदम, ऐसा पहला वाक्य हर पोथी पर लिखा हुआ रहता है। तो अधिकांश तो गायब हो गई, लेकिन जो मिल गई हैं उन पर ये उनका, उनकी मोहर और ये वाक्य लिखा हुआ है तो पहचान हो जाती है। ये कवीन्द्राचार्य का जो पुस्तकालय था निजी, उससे पोथी हमारे पुस्तकालय में लाई गई है या आ गई है। जब वो निधन उनका हो गया होगा तो इधर उधर उनकी पुस्तकें चली गई। यह भी इसमें सूचना दी गई है कि कुछ बनारस के महाराजा के पास चली गई थी, कुछ लोग इधर उधर ले गए अपना और कहीं कहीं मिली हैं। उसकी भी बड़ी रोचक कथा अनंत कृष्ण शास्त्री ने बताई है। तो ये उसमें से किरणावली प्रकाश एक पोथी है, रुचिदत्त कृत। न्याय के बहुत सारे ग्रंथ हैं, तो किरणावली प्रकाश जो पोथी है उसमें जो कि प्राप्त हो गई फिर अनंत कृष्ण शास्त्री को, और सरस्वती कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पोथी खाने की पोथी वह थी, यह उससे प्रमाणित हुआ तो वह संवत 1600 की पोथी लिखी हुई है, 1543 ईस्वी की वह लिखी हुई है। और एक कुसुमा कुसुमांजलि बोधिनी, यह भी न्याय का ग्रंथ है, उदयन के न्याय कुसुमांजलि की टीका, इसमें शक संवत सोलह शक संवत चौदह सौ छत्तीस तिथि दी गई है कालोफन या पुष्पिका में, 1514 ईस्वी। तो इस प्रकार से जो बहुत पुरानी पोथियाँ कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास नहीं हैं, नहीं थी, और सब मिलती नहीं, हो सकता है जो बहुत पुरानी रही होंगी और काल कबलित जल्दी हो गई, वो तो प्राप्त नहीं होती हैं। तो ये पोथियाँ जिनकी जो डेटेड हैं, जिन पर तिथि अंकित है, वो सोलहवीं शताब्दी की ही हैं, उनके सौ साल पहले की हैं, पंद्रह सौ चौदह ईस्वी की है, उनसे दो सौ साल पहले की करीब की है। और वेदों की पोथियाँ उनके पास बहुत सारी थी, हो सकता है और भी पुरानी उनके पास वो रही होंगी। और सभी पोथियों पर कवीन्द्राचार्य सर्व सर्वविद्या निधान कवीन्द्राचार्य सरस्वती का नाम अंकित है और मुहर भी अंकित है। और एक पोथी पर, किसी पोथी पर कवीन्द्राचार्य सरस्वती का नाम तो है ही, जो मुहर है उसके बीच में सलीम ऐसा लिखा हुआ है।
तो सलीम तो जहांगीर का नाम था और जहांगीर के भी समकालीन कवींद्राचार्य सरस्वती रहे हैं, क्योंकि शाहजहां जब राज्य कर रहे थे तब वो वयोवृद्ध थे, उनका बड़ा सम्मान था। तो जहांगीर उनको जानते होंगे। हो सकता है कि जहांगीर ने अपनी यह पोथी उनको दे दी हो। जहांगीर स्वयं संस्कृत में रुचि रखते थे और संस्कृत पंडितों से उनका अच्छा संपर्क परिचय था। यहाँ तक कि संतों से वे मिलते थे, जो बादशाह हुए बाद में सलीम जिनका मूलतः नाम था। तो यह काव्यालंकार सूत्र की पोथी है, जिस पर भंडार की सील तो लगी है, कवींद्राचार्य सरस्वती के ग्रंथालय का, ग्रंथालय की जो, का जो ठप्पा या मुहर है वो लगा हुआ है, लेकिन उसमें सलीम यह नाम लिखा हुआ है। तो यह वहाँ से आई, ऐसा इससे लगता है। अब कुछ जानकारियाँ जो इसकी भूमिका में दी हैं, उपलब्ध पोथियों के बारे में जो अनंत जो अनंताचार्य अनंत कृष्ण शास्त्री को मिल भी गई बाद में, उसमें हस्तामलक भाष्य जो है वह हस्तामलक शंकराचार्य की शिष्य परंपरा में प्रसिद्ध हैं। उनका ऋग्वेद पर भाष्य है और यह तेईसवें आवक संख्या तेईस पर इसमें है, यह तो मेरे ख्याल में अब नहीं मिलता है। इसी प्रकार से वाधूल सूत्र, वैखानस सूत्र ये ग्रंथ हैं और तैत्तिरीय शाखा है, सत्याषाढ़ शाखा का नाम दिया हुआ है और सामवेद और अथर्ववेद के भाष्य हैं, कपिल सूत्र और सांख्य सूत्र दो अलग अलग ग्रंथ मिलते हैं और यह अनुमान होता है कि दोनों में सूत्र अलग अलग रहे होंगे। कपिल सूत्र हो सकता है कि मूल जो कपिल मुनि के सूत्र हैं उनका ग्रंथ कवींद्राचार्य सरस्वती के पुस्तकालय में रहा हो और किस प्रकार से क्लासिफाई या वर्गीकृत किया है पुस्तकालय को कवींद्राचार्य के निर्देशन में जो कैटलॉग बनाने वाले हैं, सूची पत्र बनाने वाले हैं, वह सूची पत्र को देख करके हम जान सकते हैं। एक ग्रंथ कवींद्र चंद्रोदय जो कवींद्राचार्य की प्रशस्ति में तैयार किया गया, वह भी बड़ा अद्भुत ग्रंथ है और कवींद्राचार्य ही ऐसे महापुरुष हुए जिन पर की एक अभिनंदन ग्रंथ प्राचीन काल में संस्कृत में तैयार किया गया। यह भारत का भी लगभग सबसे पुराना अभिनंदन ग्रंथ है। उसके पहले कहते हैं कि नरसिंहाश्रम का एक अभिनंदन ग्रंथ तैयार किया गया था, पर दारा शुकोह बताते हैं कि नरसिंहाश्रम उनके ही गुरु कवींद्राचार्य सरस्वती का एक नाम है और इसमें कवींद्र चंद्रोदय में दारा शिकोह के भी कुछ कुछ रचनाएँ मिलती हैं। उसमें शंकराचार्य समानेषु नरसिंहाश्रमेषु ऐसा उसमें उन्होंने लिखा है।
तो दारा शुकोह संस्कृत में लिखते थे, उनके पत्र भी संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं और कवीन्द्राचार्य सरस्वती से उनका पत्राचार्य उनका पत्राचार रहा होगा, यह इन सब उल्लेखों से मिलता है। इन सब उल्लेखों से जानकारी प्राप्त होती है और कवीन्द्राचार्य सरस्वती की जो रुचियाँ हैं, वह भी इससे पता चलती हैं। व्याकरण में उनकी बड़ी रुचि थी, न्याय में उनकी बड़ी रुचि थी, वेद में तो थी ही। तो हम देखते हैं कि इसमें <clears throat> आश्वलायन सूत्र वृत्ति सहित यह ग्रंथ है। आवक संख्या पाँच पर है। ऋग्वेद की शाकल शाखा सायण भाष्य सहित, यह तो सबसे पहले वेद के अंतर्गत पहला क्रमांक ही सूचित किया गया है। फिर संहिताष्टक और ब्राह्मण पंचिका और अरण नाम से पुस्तकें वेद के अंतर्गत इसमें सूचित की गई हैं। यजुर्वेद भाष्य सहित तैत्तिरीय शाखा के तीन ग्रंथ हैं। हिरण्यकेशी, बोधायन, आपस्तम्ब, भरद्वाज ये सूत्र इनके ग्रंथ हैं। और प्रातिशाख्य विभाष्य सहित ये भी इसमें है। इसके पश्चात कात्यायन सूत्र और उस पर कर्क भाष्य, देवयाज्ञिक भाष्य, अनंत भाष्य, संक्षिप्त भाष्य, भर्तृ प भर्तृप इनका भाष्य, ये सब दुर्लभ ग्रंथ हैं। अब ये तो नहीं प्राप्त हो रहे हैं। गृह्य सूत्र भाष्य हैं, उसमें भी कर्क का भाष्य, भर्तृ भाष्य, विंध्य भाष्य, हरिहर भाष्य और गदा, ऐसा कुछ लिखा हुआ है भाष्यकार के लिए। अंगवेद में आयुर्वेद, शिल्पक, ज्योतिष और धातु द्योत, ये इकसठ से चौसठ तक चार ग्रंथ सूचित किए गए हैं। और ऋग्वेद के खिल भाग के अंतर्गत बहुत सारे ग्रंथ हैं। उसमें बाल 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 खिल्य बाल खिल्य खिल, राजन्य खिल, गारुड़ खिल, स्वस्तिक खिल, भौ भौक्तिक खिल, भौम खिल, आयुष्य खिल और ग्राह खिल। अब इनका अन्वेषण किया जाना चाहिए क्योंकि ऋग्वेद का जो खिल भाग है उसमें कहते हैं कि सुपर्णाध्याय नाटक यह भी था, ये तो प्राप्त हुए, प्राप्त है, छपा हुआ है। तो यह जो खिल भाग हैं संहिताओं के, चारों वेदों के, ये प्राचीन काल में कितने अधिक थे पोथियों के रूप में, और खिल ही नहीं उपखिल हैं। मराठी कोई लेखक रहा होगा इसने उपखिलें, यजुर्वे यजुर्वेदाची खिलें, ऐसे शीर्षक दिए हैं वर्गीकृत करते हुए। उपखिलों में पैशाचोपखिल, रेकांडोपखिल, त्रैविण्योपखिल, स्वाप्नोपखिल, ये ऋग्वेद के खिलों में खिल और उपखिल ये सूचित किए गए हैं। उसी तरह से सामवेद की खिलें और उपखिलें सूचित हैं। छियासी से इक्यानवे तक जो हैं छह खिलें।
सामवेद की सूचित हैं, उपखिलें दो सूचित हैं। उसी प्रकार से अथर्वण वेदाची खिलें सूचित हैं, पंच चौरानवे से निन्यानवे तक इस तरह से छह खिलें इसकी भी सूचित हैं। दुर्लभ ग्रंथ बहुत सारे हैं और विशेष रूप से व्याकरण के। इसमें व्याकरण के अंतर्गत कवि रहस्य ग्रंथ लिखा गया, सूचित किया गया है 119वें नंबर पर। नक्षत्रमाला भी व्याकरण के अंतर्गत इन्होंने जोड़ लिया है। लेखक ने बहुत ध्यान नहीं दिया है, कहीं ज्योतिष का ग्रंथ और कहीं काव्यशास्त्र का ग्रंथ, व्याकरण का ग्रंथ मान करके। कवि रहस्य तो कवि शिक्षा का ग्रंथ है, उसमें व्याकरण के विषय भी आते हैं। इस दृष्टि से व्याकरण के ग्रंथ में उसको, व्याकरण के सेक्शन में उसको जोड़ लिया है, पर महाभाष्य कैयट विवरण सहित यह 104 नंबर पर इसमें है। मनोरमा शब्द रत्न सहित यह इसमें 106 नंबर पर है, लेकिन मनोरमा कुछ मर्दिनी भी है। अब ये पंडितराज का ग्रंथ है या अन्य ग्रंथ है, क्योंकि मनोरमा कुछ मर्दिनी और कुछ मर्दिनी ये दो ग्रंथ अलग अलग कदाचित हैं। व्याकरण के ही अंतर्गत भट्टिकाव्य टीका सहित इसमें सूचित है। लघु शब्देंदु शेखर है, कातंत्र परिशिष्ट है, बृहत शब्द बृहत शब्द रत्न है। यह तो मेरे ख्याल में प्राप्त नहीं होता है, लेकिन बृहत शब्देंदु शेखर है जो कि प्रकाशित हो चुका है, होता ही है, मिलता ही है। पुंजराजी, यह लगता है कि पुण्यराज और हेलाराज की जो वाक्य पदियम पर टीकाएँ हैं, उनके लिए पुंजराजी इन्होंने पुण्यराज की टीका के लिए लिख दिया है। और व्याकरण के ग्रंथों में क्षीर स्वामी एक नाम दिया हुआ है। क्षीर स्वामी क्षीर स्वामी तो बहुत बड़े वैयाकरण थे और आठवीं शताब्दी में कश्मीर वे पहुँचे थे। कल्हण ने राजतरंगिणी में उनका महान वैयाकरण के रूप में स्मरण किया है। वैयाकरण भूषण है यहाँ, सारस्वत व्याकरण है, कालाप व्याकरण है, शाकटायन व्याकरण है, शाकल्य व्याकरण है, ऐन्द्र व्याकरण है, चांद्र व्याकरण है, गौर्ग व्याकरण है। और उसी तरह से यम व्याकरण, वायु व्याकरण, वरुण व्याकरण, सौम्य व्याकरण, वैष्णव व्याकरण, रुद्र व्याकरण, कौमार व्याकरण, कितने सारे व्याकरण के ग्रंथ पाणिनि की अष्टाध्यायी के अतिरिक्त कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पोथी खाने में या Manuscript लाइब्रेरी में, हस्तलिखित ग्रंथागार में थे। ये अद्भुत लगता है और अब तो इनमें से मेरे ख्याल में ये अधिकांश प्राप्त नहीं होते हैं। सारस्वत व्याकरण छपा हुआ है, हेमचंद्र व्याकरण भी इसमें है। हेमचंद्र का तो काव्यानुशासन नाम से व्याकरण का ग्रंथ और काव्यशास्त्र का भी ग्रंथ उनका इसी नाम से जो अलग ग्रंथ है, ये दोनों प्रकाशित हैं। तो इनमें से कुछ ग्रंथ जो अन्य पुस्तकालयों, ग्रंथालयों में, हस्तलिखित ग्रंथालयों में मिले थे, वो पुस्तकाकार अब प्रिंटेड फॉर्म में भी उपलब्ध हैं, लेकिन इसमें से ये जो 2000 कुछ ग्रंथों की सूची है, इसमें से डेढ़ एक हज़ार ऐसा लगता है कि विलुप्त हो गए, उनमें से अधिकांश प्रकाशित रह गए हैं। इतनी बड़ी ज्ञान की धरोहर नष्ट हो चुकी है, लेकिन उसका पुनरुद्धार हो सकता है, क्योंकि अभी भी।
कहीं न कहीं किसी के पास जो ये ग्रंथ गायब हुए हैं, वे मिल सकते हैं। हो सकता है कुछ विदेशों में पहुँच गए हैं तो वहाँ भी इनका पता चल सकता है। न्याय के बहुत सारे ग्रंथ हैं इसमें। एक सौ छाछठवें नंबर से और 215 नंबर तक इतने ग्रंथ न्याय के इसमें हैं। इसमें गौतम न्याय सूत्र भाष्य सहित है, काणाद सूत्र भाष्य सहित है, कुसुमांजलि सटीक है। मण्यालोक एक ग्रंथ है, मुझे पता नहीं ये कौन सा ग्रंथ है। गुण किरणावली एक है, किरणावली तो मैं जानता हूँ, लेकिन गुण किरणावली लिखा है और द्रव्य किरणावली उसके बाद अलग लिखा है। तो अलग अलग ग्रंथ रहे होंगे, तर्क प्रकाश अलग ग्रंथ है, तर्क भाषा तो मैं जानता हूँ, तर्क प्रकाश उसके पहले का ग्रंथ है। बाकी मुक्तावली दिनकरी ये सुविदित हैं और न्याय कुस न्याय मुक्तावली की टीकाएँ, दिनकरी टीका प्रसिद्ध है या इसमें है। दीदीति संपूर्ण है, प्रसिद्ध टीका है, यह तो छपी हुई मिलती ही है। पर दीपिका की टीकाओं में नीलकंठी, रामरुद्र भट्टी और हनुमदीय, ये हनुमदीय टीका अन्वेष्टव्य है मेरे ख्याल में, और शेष टीकाएँ हो सकता है कि प्राप्त हों। मथुरा नाथी शिरोमणि ये सब मिलती है। बौद्धाधिकार ग्रंथ का नाम है, हो सकता है कि बौद्ध धिक्कार रहा हो, कह नहीं सकते क्योंकि न्याय के ग्रंथों में यह सूचित है, तो बौद्ध धिक्कार बौद्ध धिक्कार ग्रंथ हो सकता है। और कृष्ण भट्टी गादाधरी वरील ऐसा लिखा है, तो गादाधरी पर यह कृष्ण भट्टी टीका थी और कृष्ण भट्टी ही जागदीशी वरील ऐसा लिखा है, तो जागदीशी पर कृष्ण भट्ट की यह टीका थी। और कृष्ण भट्टी व्युत्पत्तिवादा वरील, व्युत्पत्तिवाद तो सुविदित ग्रंथ है और छपा हुआ है। और हमारे युवा साथी थे अच्युतानंद दास, उन्होंने सात टीकाओं सहित व्युत्पत्तिवाद प्रकाशित किया है। ये इस प्रकार के ग्रंथ हैं। वाद ग्रंथ बहुत सारे हैं, जातिवाद, वीप्सावाद, नयवाद, आख्यातवाद, विषयतावाद, धर्मितावाद। ये न्याय शास्त्र के अंतर्गत जो गदाधर भट्ट के वाद ग्रंथ थे, उसमें जितने नाम मैंने पहले कभी नोट किए थे, उसमें गदाधर व रघुदेव कृत के अंतर्गत बहुत सारे वाद इन्होंने सूचित किए हैं और ये सारे 210 नंबर के अंतर्गत ही इन्होंने सूचित कर लिए हैं। यदि ये अलग अलग वाद ग्रंथ हैं तो ये करीब 15-20 ग्रंथ हैं अलग अलग, जो केवल एक 210 संख्या के अंतर्गत एक जिल्द में बाँध लिए गए होंगे और उसमें स्वत्ववाद, तमोवाद, सन्निकर्षवाद इत्यादि भी हैं। गादाधरी तो है इसमें है ही है, लेकिन गादाधरी की कई टीकाएँ हैं, नारायणी, शांकरी, गोसावी, चांद्रमणि, काली इत्यादि। दो खंडन ग्रंथ इसमें हैं, मेरे ख्याल में अब ये प्राप्त नहीं होते हैं। खंडन खंड खाद्य प्राप्त होता है, जयराशि भट्ट का ग्रंथ मिलता है, खंडन का बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ है, लेकिन खंडन दर्पण इसमें ग्रंथ है, खंडन खंडन ग्रंथ है वाचस्पति कृत, और खंडन ग्रंथावरील टीका, खंडन ग्रंथों पर जो टीकाएँ हैं वो अलग अलग हैं। 218 नंबर से 222 नंबर तक ये टीकाएँ, पाँच टीकाओं के अलग ग्रंथ हैं, शिरोमणि, मिश्रकृत, तर्क संग्रह, तर्क भाषा और तर्क दीपिका ये। अभी इसने टीका लिखा है, ये स्वतंत्र ग्रंथ है या टीकाएँ हैं, यह तो अन्वेष्टव्य है, क्योंकि तर्क भाषा और तर्क दीपिका हम जानते हैं कि ये स्वतंत्र न्याय के ग्रंथ हैं, पर इसमें खंडन ग्रंथावली वरील टीका इस शीर्षक के अंतर्गत इनको कैटलॉग किया गया है, सूचीबद्ध किया गया है। वेदांत शास्त्र के महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, शांकर भाष्य है, माधवकृत अद्वैत भाष्य है, माधव भाष्य है, रामानुज भाष्य है, वल्लभाचार्य भाष्य है, विज्ञानाचार्य कृत भाष्य है, नीलकंठ भाष्य है, भट्ट भास्कर भाष्य है, ये अधिकांश सब प्रकाशित हो चुके हैं अन्य स्रोतों से। और वेदांत के बहुत सारे ग्रंथ हैं। वेदांत में बहुत रुचि थी। वेदांत के अंतर्गत ही कपिल सूत्र भाष्य इन्होंने सूचीबद्ध कर लिया है। आनंदगिरी टीका इसी में है, सुधा माधवाची टीका इसी मा, माध्व की सुधा टीका इसी में है, और बहुत सारे ग्रंथ अन्य हैं। सिद्धांत बिंदु है, सिद्धांत लेश है, गीता भाष्य सटीक मतत्रयाचे, ये अलग ग्रंथ के रूप में वेदांत के अंतर्गत सूचित है, जबकि गीते की गीता की टीकाओं की का अलग से वर्गीकरण किया गया है। इस प्रकार से 223 से 264 तक इतने ग्रंथ जो हैं वो लगभग बयालीस ग्रंथ वेदांत के हैं, और गीतेच्या टीका या गीता की टीकाएँ इस शीर्षक के अंतर्गत दो सौ पैंसठ से लगा करके और दो सौ उनसठ तक ये इतनी गीता की टीकाएँ हैं। उसमें चंड मारुत चंद चंड मारुत टीका, भेद धिक्कार सटीक, यह एक टीका है। श्रीधरी मधुसूदनी तो है ही है, सुबोधिनी भी है, ये तो विदित विदित टीकाएँ हैं, छपी हुई हैं। रामानुज भाष्य की टीकाएँ ये बहुत सारी हैं और सभी रामानुज भाष्य पर हैं यह तो नहीं इससे लगता है, क्योंकि इसी में सांख्य तत्व कौमुदी वाचस्पति कृत टीका सहित यह भी इसी के अंतर्गत सूचीबद्ध है। सांख्य सूत्र कपिलाचार्य भाष्य सहित ये सांख्य सूत्र भाष्य प्रसिद्ध ग्रंथ है, यह भी इसी में रामानुज भाष्य टीका के ही भीतर जोड़ लिया गया है। तो जो लेखक थे वो बहुत पंडित तो है नहीं, उन्होंने कुछ उलट पुलट करके देखा, उनको लगा कि रामानुज भाष्य का कोई ग्रंथ होगा, उन्होंने इसमें कैटलॉग कर लिया है, या बाद में जिसने नकल की है वो इसी में जोड़ता चला गया है। प्रबोध सुधाकर, भक्ति मीमांसा, शांडिल्य सूत्र, शांडिल्य सूत्र भाष्य आदि भी रामानुज भाष्य टीकाओं के अंतर्गत ही लिस्टेड हैं, सूचीबद्ध हैं। यहाँ तक कि योग वासिष्ठ प्रसिद्ध ग्रंथ है वेदांत का।
अब कितनी पुरानी प्रति योग वासिष्ठ की कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास रही होगी, क्योंकि उन्होंने योग वासिष्ठ टीका स्वयं भी लिखी है। कवीन्द्राचार्य सरस्वती के जो ग्रंथ हैं, उसमें दशकुमार चरित की टीका उन्होंने लिखी थी, योग वासिष्ठ टीका उन्होंने लिखी थी, और कुछ वेद के ग्रंथों पर उन्होंने भाष्य आदि टीकाएँ लिखी थी। बड़ा काम उन्होंने एक शास्त्र, शास्त्रकार के रूप में भी किया है। शिव कर्णामृत इसी में जोड़ लिया है, नैष्कर्म्य सिद्धि ग्रंथ इसी में जोड़ लिया है, गीतार्थ प्रकाश भी इसी में रामानुज भाष्य टीका के अंतर्गत सम्मिलित है, ब्रह्म गीता इत्यादि इसमें ग्रंथ हैं, सच्चिदानंद प्रकरण इसमें है, कपिल गीता यह भी इसी में जोड़ लिया है, और अनेक मूर्ख मुख मर्दन यह भी एक पुस्तक इसी के अंतर्गत रामानुज भाष्य टीका शीर्षक के अंतर्गत ही जोड़ ली गई है, उससे इसका कोई संबंध प्रतीत नहीं होता है। भेद धिक्कार यह भी पुस्तक इसी के अंतर्गत जोड़ ली गई है। सूत्र ग्रंथों में परमानंद सूत्र और आर्ष स्तबक सूत्र, ये सूत्र ग्रंथों में दो अलग से ग्रंथ लिखे हुए हैं जो परवर्ती सूत्र हैं, जो वेद के कल्प सूत्र, ग्रही सूत्र आदि से भिन्न हैं। योग शास्त्र के 342 से तीन सौ चौवन तक ये तेरह ग्रंथ, योग महोदधि, योग भास्कर, पवन विजय, हठ प्रदीप ज्योत्सना, योग याज्ञवल्क्य, हठ प्रदीपिका, पातंजल सूत्र वृत्ति भोजदेव कृत, यह तो छपी हुई है, मिलती है। और पातंजल सूत्र व्यास भाष्य यह भी छपा हुआ है, मिल चुका है। <clears throat> लेकिन इसमें भी बहुत सारे ग्रंथ दुर्लभ हैं। मीमांसा के ग्रंथ हैं 355 से तीन सौ अड़सठ तक चौदह ग्रंथ मीमांसा के हैं। उनमें लुंगाक्षी भास्कर तो प्रसिद्ध है, मीमांसा कौस्तुभ ग्रंथ है, भाट्टालंकार है, टुप टीका उसमें है, मीमांसार्थ प्रकाश सोमनाथ टीका सहित है, शास्त्र दीपिका प्रसिद्ध है, वह भी सोमनाथी टीका सहित है। तो ये टीकाएँ बहुत सारी दुर्लभ थीं कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास। और बोधायन सूत्र की व्याख्याएँ, इसमें पाँच व्याख्याएँ हैं सूचित, विद्यारण्य भाष्य, सुबोधिनी, भवस्वामी, केशव स्वामी और तंत्रकृत की। उसके अलावा कर्मकांड पर बहुत सारे ग्रंथ हैं, इसमें उनकी रुचि रही होगी कवीन्द्राचार्य सरस्वती की। तो उसमें द्वादशाह प्रयोग, राजसूय प्रयोग, पौंडरीक प्रयोग, अश्वमेध प्रयोग, महाव्रत, गवामयनादि सत्र, नक्षत्र सत्र, स्वर्ग सत्र इत्यादि कर्मकांड की पोथियाँ हैं। और विविध ग्रंथ बहुत सारे हैं, विष्णुगूढ़, उत्तर तार्तीय सूत्र, चयन तारिका, दिशा दिशाहस्र चयन इत्यादि। और धर्मसूत्रों पर बहुत सारे टीका ग्रंथ हैं। अपस्तंभ सूत्र बत्तीस व्याख्या सहित ऐसा लिखा हुआ है। और धूर्त स्वामी की व्याख्या सहित भी है, कपर्दी की व्याख्या सहित भी है, इत्यादि। दो ग्रंथ प्रायश्चित्त के हैं। हिरण्यकेशी सूत्र पर उनतीस प्रश्न सहित यह छपा हुआ है और इसके ग्रंथ हैं 435 से 443 तक। मोरेश्वर दीक्षिताचे प्रयोग, इस शीर्षक से बहुत सारे प्रयोग ग्रंथ इसमें दिए हुए हैं। मोरेश्वर दीक्षित प्रसिद्ध पंडित रहे हैं जो कदाचित कवीन्द्राचार्य सरस्वती के समकालीन थे। उन्होंने जो यज्ञ आदि के प्रयोग कराए, उनके विवरण इन ग्रंथों में रहे होंगे, ऐसा अनुमान होता है। तो उसमें अश्वमेध, राजसूय, सर्वतोमुख, काम्येष्टि, नक्षत्र सत्र इत्यादि के प्रयोग ग्रंथ ये हैं, जो दस्तावेज़ या रिकॉर्ड उसका लिखा जाता था। इस तरह के ग्रंथ मिले हैं। जो यज्ञ करने के पहले या तो उसकी निर्देशिका एक मैनुअल तैयार की गई है, जैसा कि गागा भट्ट ने शिवाजी का राज्याभिषेक कराया तो उन्होंने उसकी मैनुअल तैयार की थी, वह प्राप्त होती है। तो यज्ञ कराते थे वे, उसका एक मैनुअल तैयार करते थे कि इस इस वेद की शाखा के इन इन मंत्रों के साथ इस इस तरह से यज्ञ होगा। तो पूरी गाइड बुक उसकी तैयार वे लोग करते थे। तो ऐसा लगता है कि मोरेश्वर दीक्षित ने जो गाइड बुक लिखी थी और जो उनका फिर रिकॉर्ड तैयार किया गया था प्रयोग का, वह इन ग्रंथों में है। ये चार सौ चवालीस से चार सौ अट्ठावन तक ये ग्रंथ हैं, लेकिन उसमें सारे मोरेश्वर दीक्षित के नहीं हैं। उसमें काशीनाथ भट्ट अभ्यंकर के भी हैं और गणेश दीक्षित के भी हैं और गणेश दीक्षित के दो ग्रंथ हैं। तो इस प्रकार से कात्यायन शोध सूत्र पर टीकाएँ कई हैं, प्रयोग ग्रंथ और भी बहुत सारे हैं। और ऐसा लगता है कि कवीन्द्राचार्य सरस्वती की जो याज्ञिक प्रयोग हैं उनमें बड़ी रुचि रही होगी और प्रयोग ग्रंथों के जो दस्तावेज़ हैं वो उन्होंने बहुत एकत्र किए, उनकी प्रतिलिपियाँ करवा के रखी हैं, कहाँ से किस किस तरह से उन्होंने मंगवाई होंगी, लाए होंगे। ये अपने आप में बहुत रोचक इतिहास है, कैसे पांडुलिपियाँ सर्कुलेट होती थीं, भोज की लाइब्रेरी से कैसे कश्मीर तुरंत पहुँच गई पांडुलिपि। आश्चर्य होता है, छपी किताब इतनी जल्दी नहीं पहुँचती हमारे पास, कहाँ से अमेज़न से ऑर्डर करेंगे, दस पंद्रह दिन में आएगी। और यहाँ तो वामन का ग्रंथ जो आनंदवर्धन के पास पहुँच गया, वामन तो लगभग उसी समय के हैं, भवभूति के ग्रंथ उनके पास पहुँच गए। ये मध्य देश के जो नाटककार हैं, लेखक हैं, उनकी पोथियाँ तुरंत कश्मीर पहुँच रही पहुँच रही हैं, क्योंकि आवागमन बना हुआ है धारा और कश्मीर के बीच में, लगातार एक्सचेंज हो रहा है। तो ये कवीन्द्राचार्य सरस्वती जानते थे कि कैसे कहाँ से मंगाना है, इन्होंने खूब मंगाई, बड़ी रिच समृद्ध लाइब्रेरी अपनी हस्तलिखित ग्रंथों की इन्होंने बनाई, तबीयत से बनाई इन्होंने। तबीयत के आदमी थे, बड़े संत थे, बड़े ज्ञानी थे। आम जनता का दुख दर्द सुनकर के भी कैसे वो चले गए, पैदल चल दिए। उनको पालकी मिली हुई थी, गाड़ी वाहन मिले हुए थे, उनका नहीं आगरा तक काशी से पैदल जाएँगे, ऐसे आदमी थे।
बर्नियर ने जो फ्रेंच यात्री था, उनका भव्य वर्णन किया है। उसने भी लिखा है कि बड़ा पोथी खाना अच्छी लाइब्रेरी है इस संत के पास, ऐसा वो भी लिखता है। तो ये लाइब्रेरी तो थी कवीन्द्राचार्य सरस्वती की। अब ये बहुत रिसर्च का कार्य है जो शोध करता है। ये ये अपने आप में एक बड़ा प्रोजेक्ट है। अनंत कृष्ण शास्त्री तो अब है नहीं। 1921 में किताब वो इन्होंने छाप दी। उसके बाद से इस पर पी के गोडे ने काम किया है कुछ। उन्होंने इस पर कुछ लेख प्रकाशित किए। पी के गोडे हमारे समय की बड़ी विभूति हैं और उन्होंने जितना बड़ा काम किया डिस्क्रिप्टिव कैटलॉग तैयार करने का, उससे उनको अपार सामग्री मिली और उससे और भी अन्वेषण करते करते वो अनेक उन्होंने इस प्रकार के लेख तैयार किए हैं जिनमें बहुत दुर्लभ जानकारियाँ थी। उसके बाद से इस पर किसी ने काम किया हो मुझे जानकारी नहीं है। ये नए शोधकर्ताओं के लिए बहुत अद्भुत क्षेत्र है कि वे जा जा करके सर्वे करें कि ये कुछ बड़ोदरा के इंस्टीट्यूट में कवीन्द्राचार्य सरस्वती की पोथियाँ हैं, कुछ काशीराज के ग्रंथालय में हैं, कुछ अन्य ग्रंथालयों में हैं। उसमें ज्योतिष के बहुत सारे ग्रंथ थे, वराहमिहिर का तो था ही, ब्रह्मगुप्त सिद्धांत है, बुद्धि विलास ज्योति ज्योतिष काल ज्ञान है, सतपत्रिका लेखन, जन्म कुंडली बनाने पर यह ग्रंथ रहा होगा। और उसी में द्रव्य किरणावली ग्रंथ भी है, किरणावली भी है, विवाह वृंदावन एक ग्रंथ है, ज्योतिष के ग्रंथों में इसको सूचित किया है, लेकिन विवाह कब कैसे किस तिथि में होगा इस प्रकार के प्रश्न भैरव भी उसी में एक ग्रंथ है। वैद्यक शास्त्र के बहुत सारे ग्रंथ हैं जो 906 से 928 संख्या आवक तक इसमें लिखे हुए हैं। और वैद्यक शास्त्र में ही धन्वंतरी संहिता, ये संहिताएँ अलग से हैं, धन्वंतरी संहिता, मैत्रेय संहिता इत्यादि, ये नौ सौ उनतीस से नौ सौ उनचालीस तक इसमें सूचित हैं। रसायन शास्त्र के बहुत सारे ग्रंथ हैं, ये तो केमिस्ट्री है और कुछ ग्रंथ इसमें से छपे हुए हैं, रसरत्न समुच्चय, रसरत्नाकर छपा हुआ है, लेकिन बहुत सारे ग्रंथ मुझे लगता है कि इनमें से नहीं छपे हुए हैं। नौ सौ अंठावन से नौ सौ चौहत्तर तक इतने ग्रंथ ये हरीश्वर तंत्र, महादेव तंत्र हैं, इसमें भालुकी तंत्र है, ये तो मैं समझता हूँ कि नहीं छपा हुआ है, पर भैरव तंत्र, स्वच्छंद भैरव तंत्र और मंथान भैरव तंत्र, ये रसायन के ग्रंथों में जोड़ लिए हैं। वैसे शैवागम के ग्रंथ हैं और ये प्रकाशित भी हैं। तो अब जो जिन्होंने प्रतिलिपि बनाई है वो तो बहुत अच्छे पंडित नहीं हैं, लेकिन सूची में कम से कम हमको नाम मिल गया है कि ये ग्रंथ कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास थे। उसी तरह से रसायन सिद्धांत पर ग्रंथ इन्होंने बहुत सारे सूचीबद्ध किए हैं, जो 975 से 1001 तक सत्ताईस ग्रंथ हैं। और वैद्यक पर और भी बहुत सारे ग्रंथ हैं। उधर आयुर्वेद के ग्रंथ अलग से सूचित किए हैं, लेकिन यहाँ वैद्यकल्प से लेकर के 1002 से 1025 तक ये 24 ग्रंथ लगभग इसमें तेईस ग्रंथ वैद्यक के अलग से, वो बहुत सारे इनमें दुर्लभ हैं और हिंदुस्तानी भाषा उस समय तक आ चुकी है। हिंदुस्तानी भाषा कृत ग्रंथ वैद्यक, यह इसमें लिखा हुआ है। तो ये हिंदवी नाम आ चुका है तेरहवीं शताब्दी में और अमीर खुसरो, हज़रत अमीर खुसरो हिंदवी में लिखते हैं और तूरे हिंद वे कहलाते हैं हिंदी में लिखने के कारण और हिंदुस्तानी भाषा आ चुकी है सत्रहवीं शताब्दी में, उसके, उसमें लिखे हुए ग्रंथ इसमें कुछ हैं। तो ये सूप शास्त्र पर तीन, ये जो पाकशास्त्र है, रेसिपीज़ हैं, उसके तीन ग्रंथ हैं। और इसमें भोजन कुतूहल तो प्रसिद्ध ग्रंथ है, छपा हुआ है, लेकिन भीम पाक और नल पाक, ये भी नल के नाम से ग्रंथ है। मैंने नलोपाख्यान पर दो तीन वक्तव्य दिए हैं, उसमें बताया कि नल जो है पाक विद्या के भी बड़े निपुण थे, भोजन बनाने में बड़े निपुण थे। वे स्वयं अपने परिचय में कहते हैं अयोध्या के राजा से कि मैं भोजन शास्त्र जानता हूँ, उसके बड़े माहिर थे वे। तो नलपाक नाम से ग्रंथ है जो उन, उनके नाम से लिखा गया है। तो ये भोजन बनाने की विधियों पर कुछ तीन ग्रंथ हैं। आयुर्वेद की टीकाएँ बहुत सारी हैं आयुर्वेद के ग्रंथों की। ये एक हज़ार सत्तावन से एक हज़ार निन्यानवे तक की टीकाएँ हैं और मंत्र शास्त्र पर ग्रंथ हैं और ये इसमें कुछ दुर्लभ बहुत सारे ग्रंथों के नाम ऐसे मिलते हैं जिनका अन्वेषण किया जाना चाहिए और 146 ग्रंथ धर्मशास्त्र के हैं। इनमें भी बहुत सारे दुर्लभ ग्रंथ हैं। गोत्र मंजरी धर्मशास्त्र का ग्रंथ है, प्रतिष्ठा कमलाकर ग्रंथ है। बाकी वीर मित्रोदय तो सुप्रसिद्ध है, शूद्राचार्य शिरोमणि भी छपा हुआ है, लेकिन अनेक ग्रंथ ऐसे हैं धर्मशास्त्र के जो कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास थे। ये जो 146 ग्रंथ धर्मशास्त्र के सूचित हैं इनमें, और ये अन्वेष्टव्य हैं। जाति प्रकरण शीर्षक के अंतर्गत 1321 से 1330 तक ये दस ग्रंथ हैं और ये चातुर्वर्ण व्यवस्था पद्धति भी इसमें ग्रंथ है। जाति जाति विवेक एक ग्रंथ है। ये जाति विचार पर, ये चतुर्वर्ण में जो जातियाँ होती हैं, उन पर ये ग्रंथ हैं और ये भी बड़ी दुर्लभ जानकारियों वाले ग्रंथ रहे होंगे। अठारह पुराण, अठारह पुराण इसमें सूचित हैं, उनके ग्रंथ व्यवस्थित रूप में कवीन्द्राचार्य सरस्वती ने रखवाए हैं। उसमें अठारह पुराणों में इन्होंने देवी भागवत को जोड़ लिया है और इसमें।
श्रीमद् भागवत नहीं है। भविष्य पुराण तो है, जो मैं पुराणों पर बात करता रहा हूँ कि भविष्य पुराण तो सदैव अठारह पुराणों में हर सूची में मिलता ही है। कवीन्द्राचार्य सरस्वती ने भी जो पुराण अपने रखे, उसमें अठारह पुराणों में उन्होंने भविष्य पुराण को रखा, देवी भागवत को रखा, ब्रह्म पुराण, ब्रह्म वैवर्त पुराण को रखा, लेकिन वामन पुराण को उसमें रखा है, स्कंद पुराण को तो रखा ही है। सारे ही जो महापुराण माने जाते हैं वे इसमें हैं, सोलह तो लगभग वे ही हैं। नंदी पुराण और देवी भागवत ऐसे हैं जो कि कहीं-कहीं महापुराणों में नहीं रखे जाते हैं। अठारह उपपुराणों की सूची इसमें अलग है। उसमें अधिकांश पुराण विदित हैं और शिवधर्म पुराण उसमें एक है, लघु नारद पुराण उसमें एक है, दुर्वास पुराण है, नंदी पुराण रिपीट हो गया है। अठारह पुराणों की सूची में भी है और उपपुराणों की सूची में भी है, दो अलग अलग प्रतियाँ रही होंगी ऐसा लगता है। श्रीमद् भागवत की अनेक टीकाएँ हैं और इनमें से अनेक टीकाएँ अब लुप्त हो गई ऐसा लगता है। इसमें से मधुसूदनी, सुबोधनी, श्रीधरी ये तो विदित हैं, बाकी गोवर्धनी, चक्रवर्ती, राधा वल्लभी, विजय ध्वजी, यादुपत्य, श्रीनिवास तीर्थी, तोषिणी सार, तोषिणी, ये अन्वेष्टव्य हैं। जो भागवत संस्थान है अहमदाबाद में, उससे बत्तीस या छत्तीस टीकाओं का संग्रह छपा है, कदाचित उसमें आई होंगी। मैं उससे मैंने मिलान नहीं किया है। कल्प ग्रंथ बहुत सारे हैं, पंचरात्र के ग्रंथ बहुत सारे हैं, एक हज़ार तीन सौ नब्बे से एक हज़ार तीन सौ पंचानवे तक छह ग्रंथ हैं। कित्ता पुराण ग्रंथ हैं, इतिहास ग्रंथ हैं कुछ। इतिहास ग्रंथ के अंतर्गत महाभारत और पुराण ग्रंथों को ही इन्होंने फिर से जोड़ लिया है। उन पुराणों के अतिरिक्त अलग पुराण रहे होंगे, काशी पुराण, गदा पुराण, कुमार पुराण, नंदी पुराण इसमें तीसरी बार आ गया है, मारीच पुराण, कंकाल पुराण, ये भी इसमें जो है इतिहास ग्रंथों के अंतर्गत इन्होंने जोड़ लिए हैं। ये इतिहास ग्रंथों की सूची 1403 से 1420 तक, ये अठारह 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 का उसमें इन्होंने रखा है हिसाब। रामायण के बहुत सारे ग्रंथ हैं, शैव रामायण है, विभीषण रामायण है, संग्रह रामायण है, वशिष्ठ रामायण है, आगम रामायण है, ये कितनी रामायणें हैं। और अरुण रामायण, भरत रामायण, धर्म रामायण, अद्भुत रामायण तो मिलती है, कर्म रामायण, उसके अतिरिक्त वाल्मीकि रामायण टीका सहित उसके कथक टीका, तीर्थ टीका, नागोजी भट्टी टीका और वेदांताचार्य कृत टीका, ये चार टीकाएँ सूचित हैं। ये अन्वेष्टव्य हैं कि सारी टीकाएँ छपी हैं या नहीं। तो ये कवीन्द्राचार्य के पास इनकी पोथियाँ थीं। पुरावृत्त के अंतर्गत कुछ पोथियाँ हैं। ये नवीन साहित्य जो लिखा जा रहा था कवीन्द्राचार्य सरस्वती के समय, उसकी भी पोथियाँ उन्होंने मंगवाई। और हरिश्चंद्रोदंत, सावित्रोदंत, पृथुदंत, नलोदंत इत्यादि ये नया साहित्य एक तरह से उन्होंने संग्रह किया है। ये उदंत के अंतर्गत सारी पोथियों में उदंत जुड़ा हुआ है और ये एक पूरी सीरीज़ है पुरावृत्त के अंतर्गत। तो ये कितना रोचक है कि क्या-क्या काम <clears throat> जो साहित्य का संसार है सत्रहवीं शताब्दी का, उसमें संस्कृत और हिंदुस्तानी भाषाओं में हो रहे हैं। अब हो सकता है मराठी में ये हों इनमें से कुछ ग्रंथ, क्योंकि अब कह नहीं सकते, भाषा इसमें सूचित नहीं है। पुरावृत्त के बहुत ग्रंथ हैं, पुरा, पुराण रहस्य संपूर्ण। ये पुराण रहस्यों पर कुछ ग्रंथ लिखे गए थे, उसमें विष्णु रहस्य, शिव रहस्य, त्रिकूट रहस्य, ये ग्रंथ हैं, छह ग्रंथ। पुराणागम, ये आगम ग्रंथ बहुत सारे हैं। सोलह से सोलह सौ तिरानवे तक इतने सारे ग्रंथ ये, इनमें भी बहुत सारे दुर्लभ ग्रंथ हैं। मुकुरागम है, सुप्रभेदागम है, दीपल्यागम है, अचिंत्यागम है, किरणागम है, बालुकाख्यागम है। ये इस तरह के उपागम अलग हैं आगम से, उसमें भैरवोत्तरागम है, महेशानागम है। ये चौदह सौ चौरानवे से लगा कर के जो उपागम हैं उनकी संख्या तो बहुत सारी है। ये चौदह सोलह सौ उनतीस तक जाते हैं। तो ये सवा दो सौ के करीब इनके पास उपागम ग्रंथ थे। इनमें बहुत दुर्लभ ग्रंथ भी हैं और संहिताएँ बहुत सारी हैं। गर्ग संहिता, शौनक संहिता 1630 से लगा करके और 1727, ये भी लगभग सौ ग्रंथ पहुँच रहे हैं संहिता प्रकरण के। तद तद व्यतिरिक्त अन्य संहिताएँ बहुत सारी हैं, वैदिक तंत्र के बहुत सारे ग्रंथ हैं, महात्म्य प्रकरण के ग्रंथ बहुत सारे कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पास थे। 1821 से लगा करके 1870 तक 50 ग्रंथ, काशी महात्म्य, गया महात्म्य, द्वारका महात्म्य, अनेक अनेक सारे तीर्थों के, इसमें नर्मदा महात्म्य भी है, गंगा महात्म्य तो है ही, गंडकी महात्म्य है, सारे ही जितने तीर्थ प्रसिद्ध हैं उनके महात्म्य ग्रंथ हैं। उसमें तुलसी महात्म्य भी है, कोकिला महात्म्य है। तो इनमें से हो सकता है कि कुछ ग्रंथ मिलते हों, लेकिन सभी ग्रंथ तो इस समय प्राप्त नहीं है। कोशों का बहुत अच्छा संग्रह कवीन्द्राचार्य के पास था और उसमें से अनेक कोश प्राप्त हैं। हलायुध कोश है, अमर कोश है, ये तो प्राप्त हैं, विश्व कोश भी प्राप्त है। बाकी व्यवहार कोश, धरणी कोश, द्विरूप कोश ये प्राप्त है। यानी राज निघंटु कुछ आयुर्वेद के कोश ग्रंथों को भी इसमें जोड़ लिया है। और त्रिकांड शेष है, ये त्रिकांड शेष की टीका भी है। अमर कोश की टीकाएँ इसमें अठारह सौ इक्यानवे से अठारह अंठानवे तक आठ टीकाएँ अलग से सूचित हैं और उसमें रामाश्रमी मिलती है, बाकी टीकाएँ कितनी मिलती हैं अन्वेष्टव्य है। सुबोधिनी, लिंग भट्टी आदि। और काव्य, कुछ दुर्लभ काव्य भी हैं। सारे ही तरह के ग्रंथ कवीन्द्राचार्य के पास थे। तो कविता के, साहित्य के ग्रंथ हैं, नाटक के ग्रंथ हैं, अलंकार शास्त्र के ग्रंथ हैं। उनमें कुछ दुर्लभ ग्रंथ भी लगता है कि हैं। तो पादुका सहस्र तो वेंकटाध्वरी का सुंदर ग्रंथ है, अद्भुत काव्य है, यह तो इनके पास था ही, ये दक्षिण का है और लगभग उसी समय लिखा जा रहा है, ये इन्होंने मंगा लिया है। कल्पित कादम्बरी एक ग्रंथ है, भर्तरी के तीनों शतक सटीक हैं। शेखर काव्य है, दुर्घट काव्य है, सुभाषित शार्ंगधर, ये तो शार्ंगधर पद्धति का ही कोई आ, कोई वाचना हो सकती। कलि विडंबन ये ग्रंथ इनके पास है। आप देखिए कि नीलकंठ दीक्षित लगभग समकालीन हैं कवीन्द्राचार्य सरस्वती के। अप्पय दीक्षित उनके लगभग समकालीन हैं, नीलकंठ दीक्षित के पितामह रहे हैं, उनके पितामह के भाई रहे हैं, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। तो ये सब अपने समकालीन, वरिष्ठ समकालीन और कनिष्ठ समकालीनों के भी ग्रंथ कवीन्द्राचार्य सरस्वती की लाइब्रेरी में पहुँच गए हैं। हास्य शतक ग्रंथ मिलता है। घटकर पर तो खैर मिलता ही है। सत्यनाथाभिध काव्य, हो सकता है सत्यनारायण की कथा रही हो। विश्व गुणादर्श, ये भी वेंकटाध्वरी का जो उनके समकालीन हैं, उनका सटीक विश्व गुणादर्श उनके पास है। तो ये बाकी कामशास्त्र के ग्रंथ इसी में जोड़ लिए हैं काव्यों के अंतर्गत। वो रसमंजरी, अनंगरंग, काम समूह इत्यादि वात्स्यायन सूत्र भाष्य है। मरु शतक सटीक इसी में जोड़ लिया है। प्रतिनीति मुकुल काम सम्मोहन रति रहस्य, कोला नायिकाख्यान इत्यादि इसी में ग्रंथ, काव्य ग्रंथों में इन्होंने जोड़ लिए हैं। और नाटक हैं कुछ, उसमें भी भिल्लण नाटक एक है। यह कौन सा नाटक था ये तो अन्वेष्टव्य है। बाकी अनेक नाटक मिलते हैं। और संगीत के कुछ ग्रंथ हैं। संगीत के इसमें नौ ग्रंथ हैं। संगीत मुक्तावली, संगीत दर्पण, गायन रत्नाकर, गांधर्व भेद। कवीन्द्राचार्य सरस्वती की गायक के रूप में भी प्रतिष्ठा थी। और छंदोबद्ध उन्होंने काव्य गायन के लिए भी लिखे हैं, हिंदी भाषा में भी उन्होंने काव्य लिखे हैं। 2000 से 2010 तक 11 ग्रंथ चंपू के इसमें हैं। अधिकांश चंपू विदित चंपू हैं और छपे हुए हैं। भाण भी इनके पास हैं। 2011 से 2016 तक इसमें छह भाण हैं। अबोल भाण इसमें एक है। ये लगता है कि भाषा ग्रंथ रहा होगा। अनंग मंगल भाण है। महिष मंगल भाण तो छपा हुआ है, लेकिन अनंग मंगल भाण मेरे देखने में नहीं आया। बाकी भाण मिलते हैं।
छंद शास्त्र के ग्रंथ हैं 2017 से 2024 तक आठ ग्रंथ हैं। नास्तिकाचे ग्रंथ, ये शीर्षक दिया है और नास्तिक मत के ग्रंथों में चार ग्रंथ सूचित हैं। स्याद्वाद मंजरी, नेमिनाथ विजय और खति विजय, इस पर प्रश्न चिन्ह लगाया है अनंत कृष्ण शास्त्री ने, क्योंकि कुछ अशुद्धि हो सकती है। आतंक दर्पण ये भी एक नास्तिकाचे ग्रंथ के अंतर्गत सूचित है। जो जैन दर्शन के ग्रंथ हैं, उनको नास्तिक ग्रंथ मान करके इन्होंने उनको उसमें सूचीबद्ध कर लिया है। कुछ कथा के ग्रंथ अलग से हैं, उनमें भाषा ग्रंथ बहुत सारे हैं, अनेक हैं। शुक बाहत्तरी, ये जो शुक सप्तति संस्कृत में मिलती है, उसका भाषा उसका भाषा रूप है। लेकिन बौद्धकृत बौद्धकृत कथा कौमुदी, ये कथा का कोई ग्रंथ रहा होगा। लघु चाणक्य, बृहद चाणक्य, इसको उन्होंने कथा ग्रंथों में ही जोड़ लिया है। सभा विनोद को कथा ग्रंथों में जोड़ लिया है। और कल्याण पंडित राज तरंगिणी श्री, ऐसा कथा भाग उसी शीर्षक के अंतर्गत जोड़ लिया है। भोजराज तरंगिणी इसमें एक सूचित है। तो राज तरंगिणी की परंपरा कितनी व्यापक है। कल्याण ने जो राजतरंगिणी लिखी थी, उसके बाद तो जोनराज की राजतरंगिणी लिखी गई, श्रीवत्स की, श्रीवर की राजतरंगिणी लिखी गई, प्राज्यभट्ट की लिखी गई। ये कवींद्राचार्य के पुस्तकालय में है, ये छपी हुई हैं। पर भोजराज तरंगिणी मेरे देखने में नहीं आई और ये खोजना चाहिए कि क्या इसमें भोजराज का इतिहास बताया गया है। कौतुक प्रकरण नाम से ग्रंथ हैं 2050 से दो हज़ार छाछठ तक सत्रह ग्रंथ हैं और ये जो हमारे शिल्प शास्त्र के ग्रंथ हैं, कुछ जो कौतुक करते थे हमारे पुरखे, उनके ग्रंथ हैं। कक्षपुटी कौतुक, यंत्र चिंतामणि कौतुक कौतुक, उपवन विनोद कौतुक कौतुक शेखर, मल्ल शास्त्र, द्यूत शास्त्र, इस पर भी ग्रंथ हैं। तो कवींद्राचार्य सरस्वती के पुस्तकालय में द्यूत शास्त्र पर ग्रंथ है, मल्ल शास्त्र पर जो पहलवानी है उस पर भी ग्रंथ उनके पास है। हाँ, अब तो ढूंढना पड़ेगा कि कहीं बचा है कि नहीं। चौसठ कलाओं पर चौसठ ग्रंथ इन्होंने सूचीबद्ध किए हैं। 2081 से 2144 तक और कामसूत्र में जो चौसठ कलाओं की सूची है, उसी को एक एक को लेकर के अलग अलग ग्रंथ ये हैं। और ये बहुत ही अन्वेष्टव्य हैं कि क्या इतने सारे चौसठ ग्रंथ सचमुच में कवींद्राचार्य सरस्वती के ग्रंथालय में रहे होंगे। चतुष्षष्टि कला ग्रंथ के अंतर्गत अलग अलग आवक संख्या के अंतर्गत अलग अलग पोथियों के रूप में ही इनको सूचित है। अधिकांश इनमें वात्स्यायन ने जो सूची दी है उससे मिल जाते हैं। तर्क कर्म लिखा है, लेकिन वो तर्क कर्म है, जो तकली काटने की कला है, उससे आशय है, उस पर किताब है। वृक्षायुर्वेद योग किताब है ही है। उत्साधन जो उपटन वगैरह लगाना।
इस पर किताब है। शुक सारिका प्रलापन वात्स्यायन ने लिखाई है। तोते मैना से कैसे बातचीत करना, उनको कैसे ट्रेनिंग देना, इस पर ग्रंथ है। दुर्वाचक योग पाठ है, वात्स्यायन में इन्होंने दुर्वंचक योग लिख दिया है। ये तो लिपिकार की गलती प्रतीत होती है और अनंत कृष्ण शास्त्री ने भी कोई शोध नहीं किया है कि इसको कामसूत्र से मिला लें। उन्होंने जैसा उनको मिला सूची पत्र उसको उन्होंने छाप दिया, हालाँकि बड़ा उपकार किया। पुस्तक वाचन तो है ही है, निमित्त ज्ञान कला है, मानसिक काव्य क्रिया वात्स्यायन ने कामसूत्र में दी है। तो लगभग सारी चौसठ कलाएँ उन पर अलग अलग ग्रंथ हैं कवीन्द्राचार्य के पास। ये कम से कम इस सूची से हमको जानकारी मिलती है। तद व्यतिरिक्त शिल्प शास्त्र पर बहुत सारे ग्रंथ उनके पास हैं और ये अन्वेष्टव्य हैं। शालिहोत्र जो अश्वशास्त्र है उस पर उनके पास बहुत सारे ग्रंथ हैं। तो यह लंबा हो गया सूची देख देख कर बोलने के कारण, लेकिन इसमें मैं दो तीन दो एक बातें और जोड़ना चाहता हूँ। एक तो न्याय के जो ग्रंथ बहुत सारे हैं, उसमें जो न्याय मुक्तावली है उससे संबंधित टीकाएँ बहुत सारी हैं। उसका एक कारण तो यह है कि महामहोपाध्याय विश्वनाथ पंचानन न्याय मुक्तावली कार जो हैं उनसे संबंध इनका रहा होगा, क्योंकि विश्वनाथ पंचानन के लिखे हुए प्रशस्ति श्लोक कवीन्द्राचार्य पर कवींद्र चंद्रोदय में संकलित किए गए। और ये न्याय के ग्रंथों, चूंकि विश्वनाथ पंचानन से संपर्क है, इसलिए उनके ग्रंथ या उनके ग्रंथों पर टीकाएँ इसमें मिलती हैं। अब ये ग्रंथ जो हैं कहाँ कहाँ चले गए, जैसा मैंने बताया कि बनारस के राजा की लाइब्रेरी में कुछ गए, कुछ तो अनंत कृष्ण शास्त्री पता करते करते इन्होंने कुछ जहाँ कहीं से मिला उसको लेकर के आए और राजा की लाइब्रेरी में गायकवाड़ की जो सेंट्रल लाइब्रेरी थी उसमें रखवाया। अब वह गायकवाड़ इंस्टीट्यूट जो है, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसमें वे होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। उन्होंने रखवा दिया था। तो उसमें संगीत का एक ग्रंथ था, वो सागर में, मध्य प्रदेश में सागर तक वो पहुंचे और श्रीखंडे साहब कोई वकील या बैरिस्टर कोई हैं, उनके पास पता चला कि वह उसमें लिखा हुआ है कि कवीन्द्राचार्य सरस्वती के पुस्तकालय का एक ग्रंथ है। तो उनके पास जाके उन्होंने बात की, समझाया, तो उन्होंने उनको दे दिया कि आप ले जाइए, आप सुरक्षित रखेंगे बड़ौदा की लाइब्रेरी में। सूरत में किसी विधवा के पास इस तरह का कोई ग्रंथ था, वो सूरत तक जाकर के उन्होंने प्राप्त किया, उससे मांग करके उसको समझा बुझा करके लेकर के आए। इस प्रकार से ये जो ग्रंथ है अनंत कृष्ण शास्त्री को जितने प्राप्त हो गए वो उन्होंने संग्रह किए हैं। जो शोध करता हैं।
नए यंग युवा शोधकर्ता, उनके लिए यह एक काम है कि वे इस सूची पत्र का अध्ययन करें और इस सूची पत्र में जो सू, सूचित पुस्तकें हैं उनको गांव-गांव जाकर के खोजें। अनंत कृष्ण शास्त्री ने 100 125 साल पहले यह काम किया और यह पुस्तक है, कुछ जीर्ण शीर्ण अब हो रही है तो उसका उपयोग किया जा सकता है। और यह पुस्तक प्राप्त है, प्राप्त की जा सकती है, बड़ौदा से यह प्राप्त की जा सकती है, इसकी स्कैन कॉपी प्राप्त की जा सकती है। शोध करने का होना चाहिए। इतना शोध करने के लिए जो एक जुनून है, वो यदि है तो बड़ा काम हो सकता है, जो हमारे कुछ पुरखों ने कर दिया। हम में थोड़ा बहुत जुनून था रहा होगा, हमारे लिए अब यह शक्य नहीं है। अड्यार भी हम गए, वहाँ भी हमने पोथियाँ खंगाली, खोजी, नोट्स बनाए, अब बहुत काम आते हैं। उस समय जो काम कर लिया, वहाँ तक चले गए। वाल्टेयर विशाखापट्टनम की लाइब्रेरी में पता चला कि वहाँ है, तो वहाँ भी गए। मदुराई में रिसर्च इंस्टीट्यूट था, वहाँ भी गए। अब तो धुंधली यादें बची। सन सत्तर इकहत्तर में जो मैंने दक्षिण में यात्राएँ की थी और नोट्स बनाए थे, वो जगह जगहों की धुंधली स्मृतियाँ हैं। मैंने यात्रा वृत्तांत नहीं लिखे, लेकिन उस समय था कि चले चला जाऊँगा किसी भी तरह, कहीं भी बस में ट्रेन में बैठ करके जैसे भी होगा। तो दुर्लभ पोथियाँ मैंने भी देखी। अब जो युवा विद्वान हैं, उनमें यदि थोड़ी भी कुछ है ललक, ऊर्जा, कुछ अच्छा करना है जीवन में, तो उनको इस तरह के काम करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।